neel kamal 1968 की भारतीय हिंदी भाषा की रोमांटिक थ्रिलर है, जो राम माहेश्वरी द्वारा निर्देशित है, जिसमें मुख्य भूमिका में waheeda rehman, rajkumar, manoj kumar, महमूद, बलराज साहनी, ललिता पवार और शशिकला हैं। रिलीज होने पर neel kamal को आलोचकों से अत्यधिक सकारात्मक समीक्षा मिली और यह बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी व्यावसायिक सफलता साबित हुई, जो 1968 की तीसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। सोलहवें फिल्मफेयर पुरस्कार में neel kamal को सर्वश्रेष्ठ फिल्म, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक माहेश्वरी सहित आठ नामांकन प्राप्त हुए। सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता rajkumar, सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री शशिकला और सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता महमूद और रहमान के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता, जो गाइड 1965 के बाद इस श्रेणी में उनकी दूसरी जीत थी। चित्रसेन, एक कारीगर, राजकुमारी neel kamal, पिछले जन्म में सीता, से प्यार करता था। राजा ने अपनी बेटी के लिए उसके गठबंधन को अस्वीकार कर दिया और सजा के तौर पर उसे जिंदा दफना दिया। neel kamal के प्रति चित्रसेन का प्रेम अमर रहा और उसकी आत्मा उससे मिलने और उसके साथ रहने की आशा में सदियों तक जीवित रहती है। एक रात सोते समय सीता को गीत गाकर चित्रसेन के समाधि स्थल पर आमंत्रित किया जाता है। उसकी सास, जो एक बहुत ही जिद्दी इंसान है, का मानना है कि सीता का किसी के साथ अफेयर चल रहा है और वह अपनी नंद चंचल के साथ घर पर उसे काफी परेशान करती है। घर में उसका एकमात्र समर्थक चंचल का पति गिरिधर है, जो घर जमाई है और पुजारी डेविड की मदद से उसे आत्महत्या करने से बचाता है।